हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco X6 Android mobile phone में आप अपने Bluetooth की keeps stopping problem को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम अपने मोबाइल फोन का Bluetooth किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ हम कनेक्ट करते हैं ना, तो हमारे Bluetooth वाले पेज पर जो है keeps stopping लिखा हुआ आ जाता है। तो इस Bluetooth की keeps stopping problem को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले Bluetooth को बंद करना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको जो अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर यहाँ पे कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे अपडेट पे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब दोस्तों अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रिबूट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको ये बीच वाला बटन नीचे की तरफ सरका देना है रिबूट पे, तो इससे आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है हमारे फोन के android सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रिबूट करने से। अगला काम ये करना है कि आपको अपने Bluetooth का ना डेटा क्लियर करना है। Bluetooth का डेटा क्लियर कैसे करेंगे, देखिए आपके मोबाइल फोन में जो गूगल फाइल का ऐप होता है, इस गूगल फाइल के ऐप को ओपन करना है। अब आपका ये वाला पेज ओपन होता है, इसमें देखिए नीचे आपको ना ये ब्राउज का ऑप्शन आपको पहले टैप करना है। ब्राउज का ऑप्शन टैप करेंगे तो आपका ये वाला पेज आ जाएगा, ठीक है। इसमें आपको ये जो apps लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, apps पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर ये सिस्टम apps, सिस्टम apps पे टैप करना है, ठीक है। अब आपको नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा Bluetooth का। Bluetooth के सामने ये जो थ्री डॉट का ऑप्शन है, थ्री डॉट पे आपको टैप करना है, ठीक है। आपका ये छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है, ठीक है। आपका ये पेज आएगा Bluetooth का ऐप इन्फो का पेज, इसमें आपको स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। आपका एक छोटा पेज ओपन होता है, इसमें आपको पहले तो क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको क्लियर कैच के इस पेज में ओके करना है। आपका नीचे कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। इसके बाद आपको दोबारा से नीचे क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा डिलीट ऑल डेटा का, इसे ओके कर देना है। इस बार आपका यूजर डेटा के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपने Bluetooth की जो Bluetooth का जो डेटा है ना, इसे आपको क्लियर कर देना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना है क्या, मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फोन की नेटवर्क सेटिंग कभी कभार ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे Bluetooth में keeps stopping की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। रीसेट आप लिखेंगे तो नीचे आपको ये ऑप्शन शो हो जाता है, reset wifi mobile and Bluetooth, ये फर्स्ट ऑप्शन आपको टैप करना है। अब आप इस पेज में जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई मोबाइल डेटा Bluetooth, ये तीनों सेटिंग आपकी मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाएगी। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में इसे ओके कर देना है। आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके Bluetooth की keeps stopping की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपके Bluetooth की keeps stopping की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।